हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि turnip में animated overlay कैसे ऐड किया जा सकता है, जिसमें मैं बताऊंगा आपको overlay का रेजोल्यूशन कितना रखना है, एम पी फोर को जे आई में कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं और उस जे आई में से ग्रीन स्क्रीन रिमूव करके उसको transparent कैसे करेंगे। इसके लिए मैं तीन तरीका बताने वाला हूँ। और कभी-कभी जो ब्लैक स्क्रीन आ जाता है या फिर कभी-कभी ब्लैक लाइन आता है स्ट्रीम का लाइन animated overlay के साथ, वो कैसे फिक्स होगा और आप अपने overlay साइज टेन एम बी से नीचे कैसे कर सकते हैं, वो भी बिना क्वालिटी डैमेज किए। तो ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल रहने वाला है, पूरा देखना। बात करें अगर रेजोल्यूशन का, तो इसका साइज रहता है विड्थ में 1920 और हाइट वाइज मैक्सिमम 120 turnip के हिसाब से अलाउड है। ऐसा नहीं कि इससे ज़्यादा लगेगा नहीं, लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा लेते हैं तो वो स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा। ड्यूरेशन वाइज ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन है नहीं, लेकिन आपको सात से लेकर दस सेकंड तक रख सकते हैं। अगर ज़्यादा ड्यूरेशन लेंगे तो हो सकता है कि overlay साइज टेन एम बी से ज़्यादा बन जाए और जिसको कंप्रेस करने से क्वालिटी ख़राब हो जाएगा। overlay रेडी होने के बाद मेन काम आता है अब इसको turnip के लिए प्रिपेयर करना। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप जब एक्सपोर्ट करेंगे तो इसको हाईएस्ट क्वालिटी पे एक्सपोर्ट करना है। जैसे मेरा एडिटर में सपोर्ट करता है फोर्टीन फोर्टी पिक्सल्स, तो मैं उस पर करूँगा, लेकिन फ्रेम रेट आपको लेना है कम, बारह से लेकर पंद्रह तक रख सकते हैं। इससे ज़्यादा करने से साइज़ ज़्यादा हो जाता है और अगर कम रखेंगे तो फिर वो लैग करेगा। तो इसको सेट करने के बाद सेव कर दीजिए। फिर हम लोग इसको जी आई में कन्वर्ट करेंगे। जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि मैं जी I F convert करने के लिए तीन मेथड्स बताने वाला हूँ, जिसमें दो ऑनलाइन रहेगा और एक ऑफलाइन। ऑनलाइन मेथड के लिए आपको अपने ब्राउज़र पे जाना है और सर्च करना है कैपवोइंग। ये एक ऑनलाइन एडिटर है जिससे आप वीडियो टू जिप भी बना सकते हैं और फिर उसका बैकग्राउंड भी रिमूव कर सकते हैं। तो इसको ओपन करने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है। अगर लॉगिन नहीं करते हैं तो वाटरमार्क आएगा। इसके बाद आपको क्लिक टू अपलोड में क्लिक करना है, जहां से आप अपना फाइल अपलोड कर पाएंगे। तो हमने जो एम पी फोर बनाया था उसको यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। जब आपका फाइल पूरा तरह से अपलोड हो जाए तो फिर आपको एक्सपोर्ट वीडियो के बाद एक सेटिंग का ऑप्शन नज़र आएगा, वहाँ क्लिक करना है और आउटपुट फाइल को जी I F format में चेंज कर देना है। इसके बाद एडिट बैकग्राउंड में जाके आपको इसका कलर चेंज कर देना है transparent में। आपको बैकग्राउंड कलर में लास्ट में जो ऑप्शन आता है वो transparent का रहता है, वहाँ पे क्लिक करने से ये हो जाएगा नो कलर।
अब वीडियो पे क्लिक कीजिए और फिर एडिट वीडियो पे जाके इसको क्रॉप कर दीजिए। क्रॉप करने से आपका जो आउटपुट फाइल है वो टेन एम बी से नीचे आ जाएगा। अगर आप डायरेक्टली एक्सपोर्ट करते हैं बिना क्रॉप किए तो फिर आपका साइज़ टेन एम बी से ज़्यादा रहेगा, जो कि टर्नी में सपोर्ट नहीं करता। तो क्रॉप करने के बाद डाउन क्रॉपिंग में क्लिक करना है, फिर से एडिट वीडियो में जाना है और आपको इफेक्ट्स वाला सेक्शन मिलेगा। उस सेक्शन में से आपको लेना है क्रोमा की, जो मेनली ग्रीन रहता है, इसका डिफ़ॉल्ट सेटिंग है। हालांकि आप दूसरे कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब एक बार इसको प्ले करके देख लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रीन स्क्रीन हट गया है और पीछे का जो चीज़ है वो ट्रांसपेरेंट दिखा रहा है। अब जब ये ट्रांसपेरेंट हो जाए तो फिर आपको एक्सपोर्ट जी आई पे क्लिक करना है, जिससे ये जी आई फाइल फॉर्मेट में कन्वर्ट होके आ जाएगा। ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग का टाइम लेता है, एक से दो मिनट। उसके बाद आपको डाउनलोड ऑप्शन मिलेगा। अब ये प्रोसेस हो जाने के बाद आप डायरेक्टली इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अगर सब कुछ सही रहा तो इसको यूज़ किया जा सकता है डायरेक्टली टर्निप में। तो आपको मैं दिखा देता हूँ कि इसको चेक कैसे करेंगे। चेक करने के लिए आपको कोई सही फ़ोटो व्यूअर ऐप ओपन करना है और उस पर इसको प्ले करना है। अगर आप नॉर्मल गैलरी वाले व्यूअर से चेक करते हैं तो पता नहीं चलेगा, क्योंकि उसका बैकग्राउंड ब्लैक रहता है। और अगर आपका बैकग्राउंड रिमूव ना हुआ हो या फिर बैकग्राउंड में ब्लैक स्क्रीन आ रहा हो तो फिर वो आपको पता नहीं चलता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ट्रांसपेरेंट हो गया, यहाँ पे कोई भी ब्लैक स्क्रीन या ब्लैक लाइन नहीं आ रहा है। मेनली दिक्कत यही होता है कि आप डायरेक्टली अगर बिना चेक किए स्ट्रीम पे लगा दें, कैपविंग में कभी-कभी इशू आता है कि आपको ट्रांसपेरेंट दिखाने के बाद भी उसके पीछे ब्लैक लाइंस या फिर पूरा ही ब्लैक एरिया रह जाता है, और डायरेक्टली यूज़ करने पर वही ब्लैक लाइंस और स्क्रीन आपके स्ट्रीम पे आएगा और आपका स्ट्रीम पूरा पूरा काला नज़र आएगा। तो अगर आपका भी ये इशू आता है, या फिर दूसरा चीज़ बताता हूँ जिसमें और इशू आ सकता है, वो है अगर आप ग्रीन के अलावा कोई और स्क्रीन रिमूव करने का ट्राई कर रहे हैं तब। जैसे कि मेरा ये वाला ओवरले देख सकते हो, यहाँ पे बैकग्राउंड में ग्रीन स्क्रीन नहीं है बल्कि रेड स्क्रीन है, क्योंकि ये ओवरले ऑलरेडी ग्रीन कलर का है तो यहाँ पे मैं ग्रीन स्क्रीन यूज़ नहीं कर सकता था, तो मैंने रेड स्क्रीन यूज़ किया था। अगर मैं कैपविंग से इसको रिमूव करने का ट्राई करूँ तो मुझे दिक्कत आएगा, दिखाता हूँ कैसे। तो फिर से हम लोग सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे, पहले एक्सपोर्ट टू जी आई में कन्वर्ट करेंगे और इसको क्रॉप कर देंगे और फिर इसका बैकग्राउंड रिमूव करने का ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्रॉप कर लिया, अब डन कर देता हूँ। अब जैसे मैं इफेक्ट में जाके क्रोमा की सिलेक्ट करूँगा, ये डिफ़ॉल्ट ग्रीन रहता है, लेकिन कलर चेंज करने के बाद भी आप देख सकते हो यहाँ से मेरा जो ग्रीन पोर्शंस था वो सब ट्रांसपेरेंट हो गया है, जिससे ओवरले पूरा का पूरा ख़राब हो गया।
हालांकि रेड स्क्रीन भी हट गया, लेकिन इसके साथ साथ मेरा जो ग्रीन पोर्शन था वो भी हट गया। तो ये सब दिक्कत आता है। तो अगर आप इस तरह का overlay यूज़ कर रहे हो जिसका डिफ़ॉल्ट कलर ही ग्रीन हो, या फिर कोई मेजर पोर्शन ग्रीन हो, या फिर वो ठीक से एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा, ब्लैक स्क्रीन या ग्रीन स्क्रीन रह जा रहा है, तो अभी जो मैं सेकेंड मेथड बताने जा रहा हूँ वो आप यूज़ कर सकते हो। इसके लिए आपको पहला सेम प्रोसेस तो करना ही है, लेकिन इफेक्ट में कर देना है इसको नन, मतलब आपको एक्सपोर्ट करना है ग्रीन स्क्रीन या फिर दूसरा जो भी बैकग्राउंड कलर है उसी के साथ। अब इसका जो बैकग्राउंड है उसको रिमूव करने के लिए हम लोग और एक ऑनलाइन ऐप यूज़ करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको सर्च करना पड़ेगा transparent G I F online. हालांकि मेन जो वेबसाइट है उसका नाम है ऑनलाइन जी I F tools, उसमें बहुत सारा ऑप्शंस आता है। ऑप्शन को डायरेक्टली एक्सेस करने के लिए आप transparent G I F online search कीजिए। अब फर्स्ट साइट जो आएगा उसको खोल लेना है। तो साइट का नाम ऑनलाइन जी I F tools है, लेकिन जो हम लोग यूज़ करने वाले हैं उसके लिए ये सर्च करना पड़ता है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा जो overlay बना है इस बार का, उसके पीछे रेड स्क्रीन आ रहा है और बाकी overlay ठीक है। तो हम लोग उसको डाउनलोड कर लेते हैं और फिर दूसरे वाले साइट से इसको transparent बनाएंगे। इसको डाउनलोड करने के बाद आपको अपने सेकेंड वेबसाइट पे जाना है और वहाँ पे क्लिक करना है इंपोर्ट फ्रॉम फाइल। अब जो हमने कैपविंग से जी I F file बनाया था उसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। इसमें भी थोड़ा सा प्रोसेसिंग टाइम लेता है आने तक, डिपेंड करता है आपका फाइल का साइज़ कितना है। अब जब इंपोर्ट हो जाए तो फिर आपको दो फोटो दिखाएगा, एक ओरिजिनल और एक transparent. बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए आपको transparent कलर पे चूज़ करना है और जहाँ आपका बैकग्राउंड का कलर है, चाहे ग्रीन हो या रेड हो, उसको सिलेक्ट कर देना है। फिर नीचे आपको परसेंटेज का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आप अपने हिसाब से कोई सा भी परसेंटेज ले सकते हैं जितना में आपका overlay का बैकग्राउंड क्लियर है। अब जब फिक्स हो जाए तो फिर आपको सेव एज में दबाना है, जिससे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। डाउनलोड पे क्लिक करने से ये डाउनलोड के लिए रेडी हो जाता है, तुरंत डाउनलोड होता नहीं है। ये पाँच से दस मिनट ले सकता है डाउनलोड ऑप्शन शो करने के लिए, तो आपको इम्पेशेंट नहीं होना है। थोड़ा देर वेट करने के बाद डाउनलोड ऑप्शन आ जाएगा। अब हम लोग उसको डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं कि यह ठीक से हुआ है कि नहीं। इसके लिए आप नॉर्मल फ़ोटो एडिटिंग ऐप या फिर फ़ोटो व्यूअर ऐप यूज़ कर सकते हो चेक करने के लिए, क्योंकि इसमें ब्लैक स्क्रीन नहीं आता, लेकिन कभी-कभी कुछ-कुछ फ्रेम्स का ग्रीन स्क्रीन नहीं हटता और कैपविंग के मुकाबले इसमें क्लैरिटी थोड़ा सा कम रहता है। तो अगर आपका कैपविंग से नहीं हो पा रहा है तब ये तरीका यूज़ करना, अगर कैपविंग से हो जा रहा है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि कैपविंग से ही करो। अब जो आखिरी तरीका है वो एक ऑफलाइन तरीका है। इसके लिए आपको दो ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा। पहला है जी I F shop और सेकंड है जी I F studio. और ये तरीका तभी यूज़ करना जब आपका पहला दोनों फेल हो जाए। अब जी I F studio खुलने के बाद आपको वीडियो टू जी I F में जाना है और हमने जो M P four file export कर रखा था कोई सा भी इसमें ले आना है।
अब आप एक बार प्रीव्यू कर लो, यहाँ से आप ट्रिम भी कर सकते हो। इसके बाद आपको राइट पे दबाते ही आपका वीडियो प्रोसेस हो जाएगा। जैसे हमने कैपिंग में क्रॉप किया था, यहाँ पे आपको क्रॉप का ऑप्शन मिलता है, जिससे आप अपना वीडियो का साइज़ क्रॉप कर सकते हो। और मेन क्रॉपिंग से ही इसका वीडियो का साइज़ टेन एमबी से कम जाता है। अगर आप क्रॉप नहीं करोगे तो टेन एमबी से ज़्यादा आएगा। अब हम लोग क्रॉप करने के बाद इसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। और जब भी आप एक्सपोर्ट करते हो, आपको याद रखना है कि आपको हमेशा हाई क्वालिटी पे एक्सपोर्ट करना है, नहीं तो जिप बहुत ही ज़्यादा ब्लर आएगा। तो आपको जिप जब भी कन्वर्ट करो तो हमेशा हाई क्वालिटी जितना आपका मैक्सिमम सपोर्ट करता है उतना मैक्सिमम ले सकते हो। अब ये सेव होने के बाद इसमें देख सकते हो पीछे ग्रीन स्क्रीन आ रहा है। अब ग्रीन स्क्रीन रिमूव करना है तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा दूसरे वाले ऐप में, जिसका नाम है जी I F studio. इसको ओपन करने के बाद आपको टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे एक मेन्यू आइकॉन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है और फिर नीचे स्क्रॉल करके क्लिक करना है ओपन जी I F में। और जो हमने अभी ग्रीन स्क्रीन वाला overlay एडिट किया था उसको ले आते हैं। अब पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करो, इसका जो विड्थ है आपको उसको कर देना सेवन ट्वेंटी, इसमें मैक्स विड्थ सेवन ट्वेंटी रहता है। और फिर आपको नीचे ऑप्शंस में से वाटर ड्रॉप वाले आइकॉन पे जाना है, जो कि एक्चुअल में कलर पिकर है। फिर वहाँ पे लेना है सिलेक्ट, जिससे आपको एक ड्रॉपर मिलेगा और उस ड्रॉपर में से जो हेड है ड्रॉपर का उसको और फिर आपको जो नीचे एक्स और प्लस के बीच में जो बार दिख रहा है पिंक कलर का, उसको एडजस्ट करके कितना कलर रिमूव करना है उसका इंटेंसिटी सेट कर सकते हो, जिससे आपका overlay क्लियर आ रहा है उतना इंटेंसिटी भी क्लियर कर देना है और फिर इसको सेव कर लेना है। अब सेव होने के बाद मैं तीनों प्रोसेस जो मैंने बताया सबका आउटपुट फाइल दिखा देता हूँ और बताता हूँ कि तीनों तरीका में डिफरेंस क्या है और कौन सा तरीका यूज़ करना बेटर है और किस सिचुएशन में क्या यूज़ करना चाहिए। तो पहले देख लेते हैं हम लोग जो हमने ऑनलाइन जी एफ टू से किया था वो कैसा आया है। अगर ओरिजिनल फाइल देखो तो ये बहुत ही ज़्यादा क्लियर है, प्लस इसके जो ट्रांजिशंस हैं या फिर एनिमेशंस है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ रहते हैं। लेकिन वही सेम चीज़ आप अगर जी एफ में देखोगे तो वो थोड़ा सा लटक लटक के चलता है, या फिर ये बोल सकते हो थोड़ा सा स्लो रहता है और ब्लर भी रहता है। अगर कंपेयर करें साइज वाइज तो जो वीडियो था हमारा वो था twenty point three M B का, लेकिन इसका जो जी I F format है वो सिर्फ और सिर्फ सेवन पॉइंट टू एम बी का है, जो इजीली turnip पे लग सकता है। अगर बात करें ऑफलाइन मेथड का तो इसमें हमने दो ऐप यूज़ किया था, जी gif studio और जी एफ शॉप। इसका जो क्रॉप वीडियो है उसका साइज़ है three point six M B और अगर ओरिजिनल वीडियो फाइल देखें जो मेनली काइनमास्टर से एक्सपोर्टेड था तो इसका साइज़ रहेगा फोर पॉइंट टू एम बी। लेकिन जो आउटपुट फाइल है जो जी gif studio से बनाया गया उसका साइज़ है सिर्फ टू पॉइंट थ्री एम बी। और क्वालिटी अगर देखो तो ये बहुत ज़्यादा ब्लर हो जाता है जब हम लोग ऐप पे लगाते हैं।
और सबसे क्लियर रहता है कैपिंग वाला, और उसका साइज़ है five point eight M B. ये भी इजीली आप turnip पे लगा सकते हो। तो अगर आप मेरे से पूछो तो सबसे जो बेस्ट मेथड रहता है वो कैपिंग में थोड़ी रहता है, लेकिन अगर आपका कुछ इश्यू आ रहा है कैपिंग में तब जाके आप दोनों तरीका बचा हुआ यूज़ कर सकते हो। अब जो हमने overlay बनाया था उसको बताता हूँ कि लगाना कैसे है, और एक बार लगा के भी दिखा देता हूँ कि ये काम करेगा या नहीं। तो अपना स्ट्रीम सेटअप कर लेते हैं। अब जाना है स्ट्रीम नाउ पे और अपना स्ट्रीमिंग सेटअप रेडी करना है। आपको अपना चैनल सेलेक्ट कर लेना है, फिर जाना है स्ट्रीम प्रीव्यू पे और वहाँ से चूज़ करना है animated overlay का ऑप्शन। और जो फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक करो तो आपको दो ऑप्शन मिलेगा, इसमें से जाके आपको कर देना है रिप्लेस, और जो हमने अभी अभी overlay बनाया था उसको यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे अपना वाला ऐड करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे इजीली लग गया बिना कोई एरर शो किए, प्लस ये बहुत ही ज़्यादा क्लियर भी है और अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से हम लोग पूरा animated overlay बना के turnip पे ऐड कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट में पूछ सकते हो, और, और नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye.